नमस्कार दोस्तों, it's me Vivek and you are watching V Rock and Pop musical channel. तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं YAMAHA PSR SX600। जैसा कि आप बॉक्स देख रहे हैं, चूँकि YAMAHA PSR SX series आ तो कब की चुकी थी, लेकिन टाइम की वजह से हम लोग वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे। तो आज सोचा कि डिलीवरी से पहले SX600 के लिए आपका UNBOXING वीडियो बनाया जाए। तो आप लोग देख सकते हैं YAMAHA PSR SX600 की ये जो कुछ बॉक्सिंग है, बहुत ही मिनिमलिस्टिक और सफिशिएंट और बहुत ही सफिस्टिकेटेड तरीके से आती है। रंग बिरंगी कलर में ना आते हुए एक सिंपली क्लासिक लुक के साथ ये कुछ ऐसा आता है। मैं आपको एंगल से दिखाता हूँ।
हम
अभी देख पा रहे हैं SX600 3 years का वारंटी कार्ड यहाँ पे अटैच मिलेगा। अगर V ROCK से आप परचेज करेंगे तो यही वारंटी कार्ड को स्टैम्प वगैरह साइन करके आपको रजिस्टर करके दिया जाएगा प्रोडक्ट। और मैं आपको ओपन कर रहा हूँ आपके लिए SX600। इसका इन डेप्थ रिव्यू वगैरह अपनी चैनल पे ऑलरेडी बन चुका है, INDIAN डेमो वगैरह, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओरिजिनल पावर एडेप्टर PA300P, इसका एक पावर कॉर्ड जो कि एडेप्टर में कनेक्ट हो जाएगा। फिर हमें देखने को मिल जाता है एक बड़ा मोटा सा मैनुअल और नोटेशन स्टैंड, और फाइनली SX600 जिसको मैं स्टैंड पे लगाता हूं और आपको दिखाता हूं। बॉक्स को करते हैं थोड़ा साइड में। स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं SX600, दोनों थर्मोकोल करता हूं साइड में। और अभी हम आपके लिए ओपन कर रहे हैं आपका प्यारा सा कीबोर्ड SX600, जो कि आप उसका लुक एक बार निहारिए, मैं जूम करके दिखाता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे देखें, राइट से लेफ्ट की ओर जाएंगे तो SX600 की ब्रांडिंग हम यहाँ पे देख सकते हैं। फिर इसमें सारे क्लिक वाले बटन हैं, आप आवाज़ सुनिए।
बहुत ही अच्छे और हाई क्वालिटी आते हैं, जबकि SX700 और 900 में रबर कॉन्टैक्ट वाले बटन है, जबकि इसमें पुश स्विच का यूज़ किया गया है, जो कि एक बहुत ही सफिस्टिकेटेड तरीका होता है। प्रोफेशनल को एक फीडबैक मिलता है प्रेस हुआ कि नहीं हुआ इसका। फिर हम देखें तो ये इसकी पूरी साउंड पैनल है, जहाँ पे अलग अलग कैटेगरी से वॉइसेस लिखे गए हैं, आप देख सकते हैं। वन टच सेटिंग है, इसमें राइट वन राइट टू दो लेयर है, जबकि SX700 और 900 में अपर 1 2 3 तीन लेयर के टोन किए जाते हैं। हार्मोनाइजर और आरपीजीटर दोनों। सस्टेन का बटन हमें यहीं पे देखने को मिल जाएगा, DSP on off कर सकते हैं, ऑक्टेव प्लस माइनस हो जाएगा। तो हम और आगे देखते हैं इसमें, तो जैसे कि पैनल में देखें तो ये अब कलर स्क्रीन हो चुकी, जिसको मैं ऑन करके बाद में दिखाता हूँ। यहाँ पे अभी भी टच स्क्रीन नहीं है, ये एक नोट कीजिएगा, बटन है लेकिन सफिस्टिकेटेड है। रजिस्ट्रेशन ये 8 बैंक 8 बटन है, वैसे अनलिमिटेड बैंकिंग की फैसिलिटी है, रजिस्ट्रेशन प्लस माइनस है, एग्जिट है, मेनू है, मेमोरी है। और वैसे ही हम यहाँ पे देखें यदि तो आप लोग देख सकते हैं कि पूरा इंट्रो, 3 टाइप के इंट्रो है, 4 वेरिएशन है, ब्रेक है, फिल इन है, सब कुछ है, सिंग स्टार्ट, रिकॉर्ड है, असाइनेबल स्विचेस है, नॉब्स है। तो एक बहुत ही अच्छा कीबोर्ड निकल करके आएगा कहीं ना कहीं। वैसे ये देखें तो मॉड्यूलेशन और पिच बैंडर, ये मॉड्यूलेशन है, ये अपना बैंडर है और ये वॉल्यूम का नॉब है यहाँ पे। तो ज़रा हम उसको ऑन करके आपको दिखा देते हैं। तो अभी हम उसको करते हैं स्टार्ट। तो यामाहा का लोगो स्क्रीन पे आ चुका है, हम देख सकते हैं। तो कीबोर्ड ऑन हो गया और हम उसका करते हैं सबसे पहले पियानो साउंड चेक। यहाँ से हम सस्टेन ऑन करते हैं, साथ में हम स्ट्रिंग को भी एक्टिव करेंगे। तो स्ट्रिंग का लेवल हमें थोड़ा कम करना पड़ेगा डेफिनेटली।
तो ज़बरदस्त है कीबोर्ड डेफिनेटली। हम यहाँ पे उसकी साउंड लाइब्रेरी भी देखें और हम कोई गिटार देख लेते, फिर हम देख लेते उसके कोई स्ट्रिंग्स, फिर ब्रास, और भी इसके इन डेप्थ साउंड वगैरह जो अपने V ROCK की चैनल पे है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देता हूँ, आप देख सकते हैं। और अभी कुछ INDIAN इसमें इंस्टॉल करके भी यही वीडियो में आपको दिखा देता हूँ। तो हम देखते हैं अभी इसके कुछ INDIAN टोन। तो सितार से स्टार्ट करेंगे, मैंडोलिन, Trumpet, flute, accordion, accordion अभी 60s एक टूटी है। फिर हम देखते हैं कि वीणा, सरोद, वैसे ही वायलिन है, नादस्वरम, वैसे ही कोई एक संतूर दिखा देते, हारमोनियम एक दिखा देते हैं, वरना बोले कि हारमोनियम नहीं दिखा।
तो बहुत ही अच्छे अच्छे साउंड है, एक से बढ़कर है। तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक मिल जाएगी। और आपको यदि ये कीबोर्ड परचेस करना है तो दिए गए नीचे डिस्क्रिप्शन है, स्क्रीन पे नंबर्स आते रहेंगे, तो बहुत सारी माहिती मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। इसके INDIAN टोन, INDIAN रिदम वगैरह के भी डेमो हमने डाले हैं, तो जिस किसी को भी यह परचेस करना है तो हमें डेफिनेटली कांटेक्ट कर सकता है। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।